आपके नाम का पहला अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला के बी से शुरू होता है या फिर आपका हिंदी के अक्षर ब से होता है तो आपकी पर्सनैलिटी कुछ इस तरह से होगी जैसा कि मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो उसमें कुछ चीज़ें आपकी, आपको बहुत ज़्यादा मिलती जुलती मिलेंगी। तो चलिए जान लेते हैं कि बी नाम वालों का कैसी पर्सनैलिटी हो सकती है। तो सबसे पहले हम इनके गुणों के बारे में बात करेंगे। ये यहाँ पर हंसमुख स्वभाव के होते हैं, जिनका कि बी अक्षर से नाम शुरू होता है, चाहे वो इंग्लिश का हो या हिंदी का ब हो। यदि आप उनमें से एक हैं जिनका नाम बी अक्षर से शुरू होता है तो आप हंसमुख स्वभाव के हो। आप अपने इस स्वभाव की वजह से दूसरों के बीच में अलग स्थान बना लेते हो। कई बार परेशानियों में भी आपका ये स्वभाव आपको समस्याओं से बाहर निकालने में मदद करता है, क्योंकि आपकी प्रवृत्ति हंसमुख होती है। स्वभाव में ऐसे आप बहुत ही इमोशनली भी होते हो। आप अपने इमोशन स्वभाव की वजह से ही बहुत जल्दी किसी पर भी भरोसा कर लेते हो। आप किसी भी रिश्ते के लिए निष्ठावान रहते हो। यदि प्रेम या वैवाहिक संबंधों की बात करें तो आप कभी किसी को धोखा नहीं दे सकते, लेकिन आपको कई जगह दूसरों के धोखे से बचने की ज़रूरत है। किसी ऐसे व्यक्ति पर तुरंत विश्वास ना करें जिसे आप अच्छी तरह से न जानते हो। काम के लिए आप बहुत ज़्यादा समर्पित होते हैं। अगर आपका नाम अंग्रेजी के बी से शुरू होता है तो आप उनमें से एक है जो अपने काम के लिए समर्पित रहते हो। काम चाहे ऑफिस का हो या घर का हो या किसी भी जगह का हो, उसे आप बहुत बेखूबी तरीके से अच्छे ढंग से निभाते हो। आप किसी भी क्षेत्र में सबसे आगे भले ही ना रहें, लेकिन आपकी दूसरों के बीच अलग पहचान होती है। आप उनमें से एक है जो अपनी मेहनत से एक बड़ा मुकाम हासिल करने में विश्वास रखते हो और इसके साथ ही आपका, आपके परिवार से बहुत ज़्यादा जुड़े रहते हो। जो जिनका भी ब या बी अक्षर से नाम होता है, वो लोग अपने परिवार के प्रति पूरी तरह से समर्पित हो जाते हैं। यदि बात बात परिवार के पैसे, नौकरी या अन्य किसी चीज़ की हो तो आप परिवार को हमेशा प्राथमिकता देते हो। कई बार परिवार के लिए का अपने करियर को भी छोड़ते हो, इसलिए आपको अपने परिवार के लिए बहुत ही जुड़े रहते हो, निष्ठावान होते हो। बी अक्षर वाले लोग बहुत ही महत्वाकांक्षी होते हैं। आप बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी हो, आप बड़ी से बड़ी उपलब्धि को भी हासिल करने की चाह रखते हो। अगर आपको कोई वस्तु पसंद आ गई है तो आप उसे किसी भी तरह से हासिल करने की कोशिश करते हो।
आपके जो विचार हैं बहुत ही खुले होते हैं। आपका जो है हमेशा खुले विचार अच्छे लगते हैं और ऐसे ही स्वभाव लोगों को आप जैसा बनाता है। वास्तव में आपका ये स्वभाव आपको शत्रुओं से दूरी बनाने में भी मदद करता है और आपके मित्रों को आपके करीब लाता है। आपके इस स्वभाव के कारण ही वजह से ही आप जीवन में दिखावा नहीं करते हो और आप हमेशा किसी भी बात को सीधे तौर पर दूसरों के सामने दूसरों के सामने स्पष्ट रूप से रखते हो। आप भविष्य का अनुमान भी लगा सकते हो। बी अक्षर के लोग हैं जो भी आपके लिए एक आशीर्वाद प्राप्त होता है आपको ये कि आप कई बातों का भविष्य को, घटनाओं का अंदेशा पहले से ही लगा लेते हो। किसी आने वाली घटना के संकेत आपके मन में पहले से ही आने लगते हैं और उसके बारे में सचेत हो जाते हो। हालाँकि ये सभी बी अक्षर वालों के साथ पूरी तरह से नहीं होता, लेकिन ज़्यादातर लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो सही अनुमान लगा सकते हैं। तो ऐसे लोगों को कहा सकता है कि आप सिक्स सेंस का भी बहुत अच्छे से सक्रिय होती है, आपकी जो सिक्स सेंस है वो बहुत अच्छे से सक्रिय होती है, तो इसलिए आपको ये एक आशीर्वाद के रूप में। अगर इनके प्रेम संबंधों के बारे में बात की जाए तो ये स्वभाव से रोमांटिक होते हैं, उन्हें अच्छा लगता है, पर वो ईमानदार और निष्ठावान भी होते हैं अपने प्रेम के प्रति, वैवाहिक जीवन के प्रति। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो ऐसा नहीं करते हैं। तो ये जो मैंने आपको विशेषताएं बताई हैं, गुण बताए हैं बी नाम वालों के, काफ़ी लोगों के साथ मिलते जुलते होते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कुछ परिस्थितियों में ये चीज़ें कई बार अलग हो जाती हैं, लेकिन ज़्यादातर मोस्टली लोग इसी तरह से मिलते हैं आपको। तो प्लीज़ आप बताइए आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और प्लीज़ मुझे कमेंट भी कीजिए और बताइए ये सब आपको कैसा लगा। ये ज़रूरी नहीं है कि बी अक्षर वालों का सभी चीज़ें ऐसी हो, लेकिन कुछ परिस्थितियों में ये चीज़ें अलग हो सकती हैं, पर ज़्यादातर लोग जो बी वाले हैं, बी नाम वाले हैं, ब नाम वाले हैं, उनका इसी तरह से सिमिलरिटी आपको मिलेगी देखने को। Thank you guys.